Somvar व्रत कथा। प्राचीन समय की बात है, एक धनवान साहूकार था जिसके पास धनादि की किसी प्रकार से कमी नहीं थी, लेकिन सदा ही दुख में सताता रहता था कि उसके बाद उसका व्यवसाय कौन संभालेगा, क्योंकि उसका कोई पुत्र नहीं था। इसी चिंता में रात दिन रहता था। पुत्र प्राप्ति के लिए वह हर सोमवार के दिन भगवान का व्रत व पूजन किया करता था। उसी दिन संध्या समय में वह साहूकार शिवजी जी के विग्रह के सामने दीपक भी जलाता था। साहूकार के इस देश भक्त भक्ति भाव को देखकर एक दिन पार्वती जी शिवजी से कहती है कि हे महाराज, यह साहूकार आपकी श्रद्धा से आपका पूजन करता है और आप इसकी मनोकामना पूर्ण कर दीजिए। पार्वती जी की बात सुन शिवजी कहते हैं कि हे पार्वती, यह संसार कर्म क्षेत्र है। जिस प्रकार से किसान जैसा बीज अपने खेत में बोता है वैसी ही फसल भी काटता है, उसी तरह इस संसार में जो जैसा कर्म करेगा वैसा ही फल भी पाएगा। शिव की बातें सुन पार्वती जी फिर से अत्यंत आग्रह से कहती है कि यह आपका अनन्य भक्त है, अगर आप किसी प्रकार का दुख हो और उसे अवश्य ही दूर करना चाहिए। पार्वती जी आगे कहती है कि आप सदैव ही अपने भक्तों पर दयालु रहते हैं और उनके दुखों को दूर करते हैं। यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तब कोई आपकी सेवा भाव व व्रत नहीं करेगा। पार्वती जी के बार बार आग्रह करने से शिवजी कहते हैं कि हे पार्वती, इस साहूकार का कोई पुत्र नहीं है और इसी चिंता में यह दुखी रहता है। इसके भाग्य में पुत्र है ही नहीं, लेकिन तुम्हारे आग्रह से मैं इसे पुत्र होने का वरदान देता हूँ, लेकिन इसका यह पुत्र बारह वर्ष तक ही जीवित रहेगा। इसके बाद वह मृत्यु को प्राप्त होगा, क्योंकि इससे अधिक मैं नहीं कर सकता हूँ। शिव पार्वती के मध्य हुई इस वार्तालाप को साहूकार भी सुन रहा था, इसलिए उसको ना प्रसन्नता हुई और ना ही दुख हुआ। अब भी वह पहले की भांति शिवजी का व्रत व पूजन करता रहा। शिव की कृपा से साहूकार की पत्नी गर्भवती हुई और दसवें महीने उसकी पत्नी ने बहुत ही सुंदर बालक को जन्म दिया। साहूकार के घर में बहुत खुशियां मनाई गई, लेकिन साहूकार को कोई खुशी नहीं मिली और अपने इस व्यवहार को उसने किसी को बताया भी नहीं। जब बालक ग्यारह वर्ष का हो गया तब उसकी माँ ने उसकी विवाह की इच्छा की साहूकार को बताई तो, लेकिन साहूकार बोला कि पहले इसे काशी पढ़ने भेजूंगा। साहूकार ने अपने सालों को बुलाया और बहुत सा धन देकर कहा कि बालक को काशी ले जाओ। साथ ही साहूकार ने कहा कि रास्ते में जहाँ भी जाओ वहाँ यज्ञ करना और ब्राह्मणों को भोजन भी कराना। मामा भांजे रास्ते भर यज्ञ करते जाते और ब्राह्मण को भोजन भी करा रहे थे। राह में चलते चलते वह एक राज्य में पहुँचे। वहाँ के राजा की कन्या का विवाह उस दिन होना था, लेकिन जिस लड़के से विवाह होना था वह एक आंख से काना था। इस बात से लड़के का मामा बहुत ही परेशान था कि कहीं राजा अपनी पुत्री के विवाह से इनकार ना कर दे। इसी सोच।
में लड़के के पिता की निगाह साहूकार के पुत्र पर पड़ी, जो बहुत ही सुंदर था। उसने सोचा कि दरवाजे के सामने इस लड़के को खड़ा कर दिया जाए तो विवाह हो सकता है। वर के पिता उसे मामा से सारी बात कहते हैं और वह मान भी जाते हैं। साहूकार के लड़के को वर के वस्त्र पहनाकर घोड़ी पर बिठा दरवाजे तक ले गए। सभी कार्य सफलता से हो गए। इसके बाद वर के पिता फिर सोचते हैं कि क्यों न विवाह की सारी रस्में इसी लड़के से करवा सामने रख कर ही पूरी कर ली जाए। वह फिर से लड़के के मामा से कहता है, फेरों व कन्यादान के समय भी आप अपने भांजे को ही बिठाना दें, इसके बदले आपको धन भी मिलेगा। मामा भांजे दोनों इस काम के लिए तैयार हो गए। विवाह कार्य अच्छी तरह से निपट गया, लेकिन विवाह कार्य के बाद जब लड़का जाने लगा तो उसने राजकुमारी की चुनरी के पल्ले पर लिख दिया कि तुम्हारा विवाह तो मेरे साथ हुआ है, परंतु जिस राजकुमार के साथ तुम्हारी विदाई होगी वह आंख से काना है। मैं काशी जी पढ़ने जा रहा हूँ। लड़के के जाने के बाद राजकुमार ने अपनी चुनरी राजकुमारी ने अपनी चुनरी पर यह सब लिखा देखा तो उसने राजकुमार के साथ जाने से मना कर दिया कि यह मेरा पति नहीं है, मेरा विवाह जिसके साथ हुआ है वह तो काशी जी पढ़ने गया है। ऐसा होने से राजकुमारी की विदाई नहीं हुई और बारात वापस चली गई। इधर साहूकार का लड़का और उसका मामा काशी पहुंच गए। लड़के ने अपनी शिक्षा आरंभ कर दी। मामा यज्ञ करता रहा। जब लड़के की आयु बारह वर्ष की हो गई, उस दिन मामा भांजा यज्ञ कर रहे थे। लड़का मामा से कहता है कि मामा जी, मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है। मामा कहता है कि तुम भीतर जाकर आराम कर लो और लड़का कमरे में जाकर सो जाता है। कुछ समय बाद लड़का के प्राण निकल जाते हैं। कुछ समय बाद मामा भीतर आते हैं तो देखते हैं कि लड़के के प्राण निकल गए हैं, वह मुर्दा पड़ा है। मामा सोचता है कि अगर मैं अभी से रोना पीटना मचाऊंगा तो यज्ञ अधूरा रह जाएगा, इसलिए वह जल्दी से यज्ञ पूरा करता है तथा ब्राह्मणों को भोजन कराता है। उसके बाद वह रोना आरंभ करता है। संयोग की बात है कि उसी समय Shiv Parvati वहां से गुजर रहे थे, जो रोने की आवाज़ सुनते हैं, जिसे सुन पार्वती जी कहती है कि हे महाराज, कोई दुखिया रो रहा है, इसके कष्ट दूर कर दीजिए। Shiv Parvati पास आते हैं तो पार्वती जी कहती है कि यह तो वही लड़का है जो आपके वरदान से पैदा हुआ था। पार्वती जी की बात सुन शिव जी कहते हैं कि इसकी आयु इतनी ही थी जो यह भोग चुका है। पार्वती जी कहती है कि महाराज, इस बालक को और आयु दीजिए, नहीं तो इसके माता पिता मर जाएंगे। पार्वती जी के बार बार आग्रह करने पर शिवजी बालक की आयु बढ़ा देते हैं और वापस कैलाश चले जाते हैं। लड़के को पुनः जीवन मिल जाता है और वह जीवित हो जाता है। मामा भांजे पहले की भांति यज्ञ करते और ब्राह्मणों को भोजन कराते वापस घर की ओर चलते हैं। रास्ते में वह दोनों उसी राज्य में पहुंचते हैं जहां लड़के का विवाह हुआ था। जब इस राज्य के यह दोनों यज्ञ करते हैं तो राजा उन्हें पहचान लेता है और दोनों को महल में ले जाकर खातिर करता है। कुछ समय वहां रहने के बाद मामा भांजे वहां से विदा लेते हैं।
तो राजा अपनी पुत्री को साथ में विदा करता है और साथ ही बहुत सा धन देता है। वह दास दासियों को भी भेजता है। राजा प्रसन्नता से अपनी बेटी को विदा करता है। जब वह अपने राज्य के लिए निकट पहुंचने वाले होते हैं तब मामा कहता है कि पहले मैं घर जाकर आने की सूचना देता हूँ। मामा घर जाता है तो देखता है कि साहूकार व उसकी पत्नी दोनों छत पर बैठे हुए हैं। वे कहते हैं कि अगर हमारा पुत्र नहीं आया तब हम दोनों यहाँ से नीचे कूद कर अपनी जान दे देंगे। अगर वह कुशलता से आ गया तभी हम नीचे आएंगे। लड़के का मामा घर पहुंचकर उन्हें यह खुशखबरी देता है तो उन्हें विश्वास ही नहीं होता कि उनका पुत्र जीवित है। इस पर मामा शपथ में कहता है कि आपका पुत्र आ गया है और साथ में वह राजकुमारी से विवाह भी कर आया है। राजा द्वारा दिए उपहारों और धन व दास दासियों की बात भी वह कहता है। यह सब बातें सुन साहूकार व उसकी पत्नी प्रसन्नतापूर्वक पुत्र व पुत्रवधू का स्वागत करते हैं और आनंद से रहने लगते हैं। जो भी व्यक्ति सोमवार के व्रत व पूजन कर कथा को कहता है अथवा सुनता है तो उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। ओम जय शिव ओमकारा, स्वामी जय शिव ओमकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगिनी धारा। ओम जय शिव ओमकारा। एकानन चतुरानन पंचानन राज, स्वामी पंचानन राजे। हंसानन गरुड़ासन, हंसासन गरुड़ासन, वृषवाहन साज। ओम जय शिव ओमकारा। दो भुज चार चतुर्भुज दस भुज अति सोहे, स्वामी दस भुज अति सोहे। त्रिगुण रूप निखरते, त्रिगुण रूप निखरते, त्रिभुवन जन मोहे। ओम जय शिव ओमकारा। अक्षमाला वनमाला मुंडमाला धारी, स्वामी मुंडमाला धारी। त्रिपुरारी कंसारी, त्रिपुरारी कंसारी, करमाला धारी। ओम जय शिव ओमकारा।
श्वेतांबर पीतांबर भागांबर अंगे, स्वामी भागांबर अंगे। सनकादिक गरुणादिक, सनकादिक गरुणादिक भूतादिक संगे। ओम जय शिव ओमकारा। कर के मध्य कमंडल चक्र त्रिशूलधारी, स्वामी चक्र त्रिशूलधारी। सुखकारी दुखहारी, सुखकारी दुखहारी, जग पालनकारी। ओम जय शिव ओमकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव जानत अविवेका, स्वामी जानत अविवेका। मधु कैटभ दो मारे, मधु कैटभ दो मारे, सुर भयहीन करे। ओम जय शिव ओमकारा। लक्ष्मी वै सावित्री पार्वती संगा, स्वामी पार्वती संगा। पार्वती अर्धांगनी, पार्वती अर्धांगनी, शिव लहरी गंगा। ओम जय शिव ओमकारा। पर्वत सोहे पार्वती शंकर कैलाशा, स्वामी शंकर कैलाशा। भांग धतूर का भोजन, भांग धतूर का भोजन, भस्मी में वासा। ओम जय शिव ओमकारा। जटा में गंग बहत है गल मुंडल माला, स्वामी गल मुंडल माला। शेष नाग लिपटावत, शेष नाग लिपटावत, ओढ़त मृग छाला। ओम जय शिव ओमकारा। काशी में विराजे विश्वनाथ नंदी ब्रह्मचारी, स्वामी विश्वनाथ नंदी ब्रह्मचारी। सिनित उठ दर्शन पावत, निट उठ दर्शन पावत, महिमा अति भारी। ओम जय शिव ओमकारा।
त्रिगुण स्वामी जी की आरती जो कोई नर गावे, स्वामी जो कोई जन गावे। कहत शिवानंद स्वामी, कहत शिवानंद स्वामी, मन वांछित फल पावे। ओम जय शिव ओमकारा, ओम जय शिव ओमकारा, स्वामी जय शिव ओमकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगिनी धारा। ओम जय शिव ओमकारा, ओम जय शिव ओमकारा, स्वामी जय शिव ओमकारा। om namah shivay.